हुआ हेलो फ्रेंज मैसल चिंतन आइम अमीन स्टेक डेवलपर और इस नोट जियास के बेसिक्स इंट्रोडक्शन में हम आपको बताएंगे इस नोट जियास के कोर्स में कि क्या-क्या बेसिक्स चीजे आपको आनी चाहिए क्योंकि हम यहां पर थोड़ा बहुत जावा स्क्र पर शिप्स से फैमिलियर होंगे इस पालिगुलर इंट्रोड़क्शन में ताकि आप मोट जियास के अगले टूटॉरियल्स को बहुत अच्छे से और बहुत एजली अंडर्सेंड कर सेकें तो यह लिए बहुत स्टार्ट विद टॉपिक इस पालिगुलर कोर्स ब्राट इ इस पालिगुलर साइट पर बहुत सारे और भी टूटॉरियल एवलेबल है तो आप अपनी च्वाइस के अनुसार आप अपनी इंट्रेस्ट के हिसाब और भी चोर्स को चूज कर सकते हैं लेकिन यहां पर हम नोट जेस के बारे में पढ़ेंगे तो लेट से स्टार्ट वि को आपने पढ़ा होगा थोड़ा बहुत भी है तो आप इसको बहुत इस चैप्टर को ग्रैब कर देंगे क्योंकि हम फिर एक इंट्रोड़क्शन पढ़ेंगे एक आप पर रहे हैं प्रोग्रां का क्योंकि अगर मैं यहां पर यह मानकर चल रहा हूं कि अगर आ बहुत जा जावा स्क्रिप्ट पर बेस्ड है तो बहुत वी एट जावा गूगल क्रोम का एक वी एट इंजन है उस पर बेसिकली रेयन डालने उसको और इंप्रूव करके बनाया है नोड जेस को तो इस सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग हम इसमें लिखते हैं बहुत तेज तो यह सिंग लेवल के कोर्स में हम पढ़ेंगे तो वहां पर यह चीज़े आपको और बहुत जादा क्लियर हो जाएगी बस बट इस पल्टिकुलर टुटोरियल के लिए यहां बहुत ही बेसिक सी चीज़ें नोड जेस के बारे में पढ़ेंगे जो मोस्त आफ दा स्टफ इस अनली रिल हाइन डिमांड है बहुत बड़ी हड़ी साइट्स में यूज हो रही है और एक्जामपल अगर आप शॉपिंग कार्ट एक्जामपल है तो मंत्रा फिलिप कार्ट एमेजोन यह सब नोड जेस पे काम करती है अगर आप पेपाल आपने यूज किया हो तो पेपाल भी बहुत पेपाल ने अपना पेपाल प्रोड माईगरेट किया था दोन हमनों गगरती है तो चाम पर भी हमें जब भी बहुत सारे इसे फेसबցक्र toast के गेंड जिनका बैक्न जो हमनोंस इस में नोड जैसी हैंडल करती है कुछी बहुत सारी चीज़े जहाँ बहुत ज़्यदा कॉं के ऑन ब्लॉकिंग कोद इन सब के बारे में हम नेक्स टु होना चाहिए हम English लिखना चाहिए हमें सबसे पहले ABCD आनी चाहिए तो यह इस तरीचे का कोर्स है जो सिर्फ और सिर्वा को बहुत बेसिक अंडरस्टेंडिंग दे रहेगा इसके बाद आप फर्दर थोड़ा और इस को पढ़ेंगे थोड़ा और अंडरस्टेंड करेंगे तो आप बहुत ज्यादा ये पर्टिकुलर कोर्स आपका नोट जैस एंवारिमेंट से आपको फैमिलियर कराएगा और आप बहुत ज्यादा इस कोर्स से बेनिफिटेड होंगे और आप बहुत अच्छे ची कंपनीज में भी फिर ट्राइ कर सकते हैं क्योंकि नोट जैस के स्किल डेवलपर्स इस समय बहुत कम है तो आई होप कि यू इंज्वाइड इस टूटूरियर सो लेट्स स्टार्ट विगिनिंग और टूटूरियर इंडिफाइनिंग वेरियर्वेल्स नोट जैसा कि आप प्रोग्राइमिंग में जानते होंगे हम व के वरियावलस बेचिकली के अगर हाब समस्क्राइणूर्ट का अगर के सीप्लस करता है अपने लुकू परभी होगी में पता होगा है विल्याय त्यूंग दिटर्ट टैटिप्स आँपी बहुत अलग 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 स्टूरी अप सकते हैं कि अगर इवरियर्स प्रमें STRM data type होता है, Numeric data type होता है, Boolean data type होता है, Array data type होता है, और Objects भी कई बार data types में आते हैं, यहाँ पे हम, तो अगर हम C++ या Java में अगर आप बात करें, तो वहां पर हमें declare करना होता है कि हमारा variable का type क्या है यानि कि जो हमारा placeholder है जिसे हम variable कहते हैं वो किस type का data अपने अंदर contain कर सकता है यानि कि हम इसको ऐसे समा सकते हैं कि अगर एक fix type का हमें container define करना होगा कि इस particular container में क्या चीज़े जाएंगे क्या हम value store करा सकते हैं variables इनको हम programming में कहते हैं जैसे कि यहाँ पर मैंने define कर रखा है where age equals to 29 तो जैसे कि आप यह देख रहे हैं कि 29 एक number है अगर हम C या C++ पढ़ रहे होते हैं या Java पढ़ रहे होते हैं तो हमें यहाँ पर पहले हमें बेना पढ़ता है int is equal to 29 जो यह declare करता कि यह integer type का data type है integers मुझे लगता है आप लोगों को मालुमी होंगे जैसे 1, 2, 3, 4 और doubles बेसिकली हम या floats हम उनको बोलते हैं जो decimal value को contain करते हैं जैसे कि 24.34, 0.99 यह सारी float values है और जो integers होते हैं वो pure numerals होते हैं without decimals जैसे कि एक number होता है वो कभी integer या fraction में नहीं होता तो यहाँ पर मैंने बता है कि एक variable age है जो for example, मेरी age जैसे 29, let's say my age is 29 तो मैंने अपनी यहाँ पर a define कर लिए where name equal to chinkal जैसा कि मैंने आपको बताया भी था कि different kinds of data type होते हैं तो अब आप यह देखे कि यहाँ पर मैंने एक string define करी है string basically हम या तो single quotes में define करते हैं या double quotes में define करते हैं इस तरीके से लेकिन यह invalid होगा यानि एक single और एक double या फिर एक double या फिर एक single या तो वो दोनों ही अगर हमें string type का data type define करना है जबकि java script में हम कभी भी data का type नहीं define करते हैं हम सिर्फ variable का नाव where keyword से जैसे कि अगर आप यहाँ पर देखे हो हम सिर्फ सारे example में हमने where लगा दिया है यह तो यह type हो हो गया मुझे लगा यह शॉट में होता है जैसे कि अब यहाँ पर हम यहाँ आते थे मैंने अपना नाम चिंतन यहाँ पर लिखा हुआ है अब आप देख सकते हैं कि name type of data type यहाँ पर string data type इसको भी हम simple name where से denote कर सकते हैं फिर आप next देखते हैं male यहाँ मैंने gender define कर दिया है अगर मैं यह करता माली यह मुझे string यहाँ पर मैं सुभी यह चेक कर आ रहा हूँ कि male है या female है male है तो true है female है तो false हो गया तो फिर यहाँ पर यहाँ पर हम string type का अगर हम इसको save करना होना चाहते हैं तो हम इसको एक कुछ इस तरीके के save करा सकते हैं gender equal to male या फिर male होगा या female होगा इस तरीके से हम इसको करा सकते हैं जा फिर हम simple एक character भी define कर सकते हैं for example gender f female के लिए है m होगा हमारा male के लिए but यहाँ पर हमने true और false एक तरीके का अगर आपको पता हो तो यह तरीके का boolean define कर दिया हमेने कि यह इसकी value true है इस तरीके से हमने gender को true define कर दिया क्योंकि इस समय programmatically एक तरीके का boolean variable है true जाकर मालिजे कोई सिर्फी male का होता तो हम इसको false लिख देते हैं इस तरीके से हम इसको यहाँ पर define करते हैं hobbies अब इस variable को देखिए इसको मैंने जब हम यहाँ पर square brackets इन तरीके के brackets को हम square brackets कहते हैं क्योंकि यह square brackets shape नहीं है तो अब एक आदमी की या मेरी multiple hobbies हैं जैसे मैं cricket भी खेलता हूँ मुझे chess भी पसंद है Sudoku भी पसंद है and XYZ आप लोगों की भी मुझे लगता है multiple hobbies होंगी ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ एक ही hobby होगी तो जब multiple data sets होते हैं हमारे पास एक ही similar kind of data sets होते हैं तो हम जो है उसको basically हम hobbies जैसे में एक array बना रखी है तो हम उसको array में store कराते हैं similar kind of data sets हम उन्हें एक array में define करा जिते हैं कि जैसे मेरी यहां पर hobby थी multiple hobbies हैं आप लोगा पर badminton हो सकती हैं किसी के बास के लिए follow सकती है किसी के wrestling हो सकती है तो multiple data sets के आप अगर आप similar तरीके भी save कराना चाहते हैं तो आप इसको एक array में define कर सकते हैं और इसको यही नहीं बलकि अगर आप सिर्फ इतना भी छोड़ देंगे तो यह भी एक valid data type है यानि कि अगर आपके कोई hobby नहीं है तो आप इसको blank भी declare कर सकता है एक और तरीका होता है array define करने का वो यह होता है array इस तरीके से भी हम javascript में array को define करते हैं बट यहां पे मैं आप लोगों के यही suggestion दूँगा इस point पे कि इस particular चीज का आप लोग बहुत कम ही use किया कर यह क्योंकि जब आपको पता हो कि आप किस तरीके से use कर रहे हैं या किस तरीके से क्योंकि इसका सबसे बड़ा जो drawback है वो यह होता है कि जब हम initialize करते हैं तो यह basically एक object तरीके का हमारा data type है हमने object define कर दिया ठीक है और कई बार हम कुछ इस तरीके का code करते हैं कि हमारा garbage collection जो होता है memory को de-allocate नहीं करवाता है तो यहां पे हम थोड़ा performance के issues, memory leaks वगारा को कई बार fakes करते हैं जब आप higher आप इसको पढ़िए java script तो उसमें memory leaks, performance, optimization यह सारे topic clear होते हैं बट अभी के लिए आप यह समझ लीजे कि इस तरीके से square brackets का जहां जहां तक हो सके आप square brackets में ही data को save करें next है यह बहुत है आपको समझने की जरुवत है बहुत ध्यान से समझेगा यह एक नए तरीके का database है इसमें अगर आप देख रहे हैं हमने curly basis के अंदर मैंने अपना profession और location यहां पर देखिए मैंने एक profession में engineering डाल रख है, location डाल रख है और एक noida डाल रख है तो यहां पर अगर आप for example एक information को multiple तरीके का data sets है वे जैसे कि मान लीजाए अगर मैं इस ही को ही यह collection यहां पर जो मैंने बनाया है इसी को ही मैं अगर as an object save कराना चाहूं जिसमें मैं age, name, gender, hobbies और info declare करना चाहूं तो मैं via objects इसको कर सकता हूं कि एक object बनाऊंगा जो multiple चीज़ों को hold कर सकती है जैसे कि इस case में profession engineering मैंने रखा location में अपनी noida डाली है और अगर मान भी जैसी में मुझे अपनी age भी save करानी होती तो मैं इस तरीके से कर देता जो कि एक valid है valid data type है यहनी कि यहां पे मैंने कि string पास कर आई यहां पे मैंने एक number पास कर आई है यही नहीं नहीं मैं और आगे देख सकते है gender भी पास करा सकता हूं मान लीचे इस case मैं true false boolean से save करा रहा हूं एगर male है तो true है और सिर्फ यहीं नहीं बन की यहां पे मैं अगर आप गहुर करें तो यहां मैं hobbies नाम के array भी define कर सकता हूं जो अपने आप में खुद एक और object contain कर सकती है खुद इस तरीके से हो सकती है अब आपने यहां पे देखा कि हम इसलिए हम जब भी यहां नोड.js में यह जावास्क्रिप में प्रोग्राइमिंग करते हैं हम most of the time हम objects को use करते हैं क्योंकि हम इसमें क्योंकि सबसे बड़ाव आप देख रहे हैं benefit कि इसमें आपका multiple data types आ जाते हैं और आप बहुत सारी values के एक ही object में store करा सकते हैं तो हम आप यहां पर यह देख सकते हैं समझ सकते हैं कि क्यों हम ज्यादा तर चीजों को object में रखते हैं क्योंकि एक person के अगर आप अपने ही आप अपने को as an object consider करो तो आपकी बहुत सारे attributes हो सकते हैं जैसे कि for example आपकी age, आपकी height, आपका color, आपका weight, आपका gender और और भी बहुत different kind of attributes हो सकते हैं आपकी studies कहां से हों, आपके college का नाम, आपकी information, mother, father यह सारी चीज़ हैं आप यह object में ही रख सकते हैं तो I hope this thing is clear to you now यहां पर एक चीज़ मने यहां बताई हैं कि in general we can declare a variable name with any name but you must avoid usage of javascript keywords this is the list of keywords to apply हम generally programming perspective में और एक general सब्सक्राइब में नहीं बल्कि किसी भी है एक general programming language में बात करें या coding practices की बात करें तो हमेशा हमें keyword जो कुछ sets होते हैं किसी भी language के उनको हमें use नहीं करना चाहिए जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं बहुत सारे multiple मैंने define कर दी हैं यह keywords जैसे break हुआ new रेटर हुआ case हुआ हमारा इस इस तरीके की multiple जो हमारे पास keywords है हमें avoid करना चाहिए जहां तक कि हो सकें कि हमें use नहीं करना चाहिए और मैं आपको personal experiences से बता रहा हूँ कि most of the time आपको सच में इन में से कोई keyword की जिद्धम जरूरत नहीं पड़ेगी तो it's better कि आप थोड़ा इनको avoid करिये और always follow the best practices तब कि यह मान लीजाए otherwise आप इनको use करते हैं और कहीं पर आपको बूल जाते हैं और नहीं इनको split करते हैं नहीं चीजों का handle करते हैं तो आपको हो सकता है बाद में अपने code में ही अगर आपको नहीं तो कोई दूसरा अगर इस particular आपके project के काम करें तो उसको बहुत जादा problem face करने पर सकते हैं इसलिए हम as a general programming concept हम use of keywords हम हमेशा avoid करते हैं हम हमेशा इस चीज से बचते हैं हमें नहीं करना चाहिए यह particular list set है आप इसको check कर सकते हैं यह basically कोई node.js की नहीं कर दिए javascript पर ही based है node.js तो यह common javascript की ही keywords हैं इसे हमें बचना करें कई बार अब हम next slide के आते हैं comments comments basically हम कहां पर use करते हैं और क्यों use करते हैं अगर हमें कोई भी चीज और example let's say अगर हमें मान लीजे हम चाहते हैं किसी हम बहुत बड़े project के काम कर रहे हैं अब project को बहुत time के लिए चल सकता है और किसी एक particular function या method को हम चाहते हैं कि comment out हम बाद में create करना चाहें या किसी functionality को for the time being हम बंद करना चाहें कि जिसे हम बाद में हम open कर दें या हम बाद में कोई दूसरा अगर developer काम कर रहा हो तो वो समत सके कि यह चीजों को क्या define कर रहा है अब जैसे कि इस case में ही है where p1, p2, p3, p4 अगर मैं यहां पे यह लिखता हूं person p1 person p2 person p3 person p4 तो इन से आप एक case नहीं लगा सकते हैं यह कि basically person name one, two, three, four क्या हो सकता है यह person का पूरा का पूरा एक object भी store कर सकते हैं variables यह refer कर सकते हैं simple name को यह person की age को अगर हमारा name हो तो हम कुछ इस तरीके से लिखेंगे person name person name person यहां पर एक चीज में बस आप लोगों को बताना चाहूंगा speed and share करना चाहूंगा इस तरीके की name spacing को हम generally camel casing कहते हैं कि camel case में हमें लिखना यानि सबसे पहला जब variable where से जस्ट बादवाला जो रहेगा सबसे पहला world जो होगा वह हमेशा small में होगा और next coming हमेशा capital में होगा यह general convention है कोई यह mandatory नहीं अगर मैं चाहूं ऐसे भी लिखना तो यह लिख सकता हूं but as a standard यह हम एक convention के तौर पर कह सकते हैं कि java script में इस तरीके convention follow किया जाता है camel casing spacing हम इसको बोलते हैं हम जहां पर देख सकते हैं कि हमने person name one person name two person name four multiple person names रखे हैं अगर हम person name तो देखें कहां हमारा P1 था initially हमारा एक तो हमने इतना सारा लिख दिया और यह सिर्फ एक तरी के placeholders हैं comments हमें यहां पर benefit कर सकते हैं कि इस particular lines के declaration से पहले just हम अगर यह declare कर दें कि name of persons तो अब आपको यहां पर यह देख सकते हैं कि इससे कोई भी अगला person जो project पर काम कर रहा है उसे कितने helpful हो जाए है कि p1, p2, p3, p4 name of persons को denote कर रहा है तो इसलिए हम comments को generally डालते हैं ताकि दूश्रे लोग भी यह अगर कल को हम के भी बहुत जादा code कर रहे हैं दो महीने बाद अगर हम उस code को फिर से पढ़ें तो एक readable form में हो एक ऐसे फैब में हो जैसे हम समझ सकें generally हम comments कोई necessary condition नहीं होती है यूज करने की पट फिर भी in general practice हम comments हमेशा हमें यूज करने चाहिए arithmetic operations पर आते हैं अगर हम where a, b अगर हम करते हैं तो यहां पर आप इस तरीके से अब आपको समझ में है यह को हम variables को define कर सकते हैं यह कोई जरूरी नहीं है कि हम variables का name हम यहां दे तो हम यहीं पर उसको define भी करें कि यानि इसकी value को हम define करें हम इसको कभी और बाद में माल लिज्या हमने define करा फिर हम late step stage पर हम इसको define कर सकते जैसे कि इस जगह पर मैंने A20 जो 10 value दे भी हमारा 5.48 float type की value है लेकिन यहाँ पर बस एक चीज आपको ध्यान देने की यह है कि A और B जब तक यह भी define नहीं किये गए है तब तक कि अगर आप इनकी value को print कराएंगे अगर इस case में देखें इस अगर हम देखे कि एक sequence हमारा code run कर रहा है तो यहाँ पर मैं एक question है कि यहाँ पर value of A क्या आएगी क्या यह console कराएगा तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस case में अभी हमारा A क्योंकि undefined है इसकी कोई भी value नहीं आई है तो यह undefinedly use करेगा return करेगा हमें तो यहाँ इसलिए general practice में अगर हम कभी ऐसे करते हैं तो हमें के value हम define भी कर देते हैं आप इस तरीके का भले एक मैं कौंगा convention ले सकते हैं अगर आपको यहां पर मैंने दो बार where लिखने की बजाए सिर्फ एक बार where equal to 10 लिखा और comma लगा है हम मैंने semicolon नहीं लगा है बलकि यहां पर मैंने comma लगा है तो इसके बाद अगर हम comma लगाएंगे तो यह automatic वेर ले ले लेगा हमें फिर से वेर लिखने की ज़रूरत नहीं है तो यहां पर आपने यह चीज़ देखिए इस तरीके से भी आप इसको यू वेर एक कॉमा भी ही रखता हूं और फिर हमने यहां लेटर स्टेज ऑफ और कोड हमने ए और बी की वेल्यू को डिफाइंड कर दिए है तो मल्टिपल ऑपरेशन्स हम इन पर परफॉर्म कर सकते हैं जैसे कि एडिशन एडिशन आप लोगों को पताई होगा मन दीजाए कि यहांपर हमारा 15 कॉनसोल हो जाएगा अगर हम सब्ट्रैक्शन फालव करना चाहें कि ए मांइस भी कर ना चाहें तो यह माइनस बी हो जाएगा से हम सब्क्रेक्शन करते हैं कॉंसोल डॉट लॉग बिसिकली यह बहुत ज्यादा यूज होगा प्रिंट कराने का पर एक तरीके से कॉंसोल में आप समझ सकते हैं कि अगर हमें आउटपुट देखना है हम कंसोल डॉट लॉट कराएंगे अगर हम प्यूर जावय स्क्रिप्ट की बात करते तो वहां पर जन्रली होता है डॉक्रिमेंट क्ugerके सर्वर डॉट करें तो हमें यह डॉक्मिंट डॉट राइट की ज़रूरत नहीं होती है बल्के हमने इक फोल जानिंत यह ब्ला तर्मिनल में ही कंसोल के ना फड़ता कि क्या डेटा रहा है हमारा इसलिए हम इसना का कॉंसोल क्लोटक का यू 17 करते हैं, so I hope this is understandable to you now, for that can be, let's move on to the next slide, that is multiplication, multiplication में आप ये देख सकते हैं, कि मैंने ये और बी नाम के दो variable रखे हैं, और उन्हें C में मैंने declare कर दिया, वो भी multiplication, आप लोग mathematics से, थोड़ा बहुत basic mathematics जानते ही होंगे, तो plus basic जो operations होते हैं, addition, subtraction, multiplication, division, ये follow करता है, एक और operation यहां पर बताना चाहूँगा, आप लोगों से discuss करना चाहूँगा, जो most of the programming में आपको most of the time हम आपको use आता है, वो उसको हम कहते है, modulo, जो की percentile से use होता है, example के तोर पे, for example मान लीजे मेरे पास six by, अगर हम मान लीजे, six by two कर रहे हैं, तो answer आएगा हमारे three, अगर हम six, modulo, two कर रहे हैं, तो answer आएगा हमारे पास zero, जी हम बिलकुल सही, ये modulo operator, division operator नहीं होता है, यहां पे सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात ये है, इसका output इस बात से depend करता है, कि number कितनी उस बार उस से divide हो गया, और जो remainder बचा, वो print हो जाता है, यानि कि अगर यहां पे मैं five, modulo two करता है, तो मेरा answer होता, four तक के तो वो divisible है, rest remainder क्या बचता, one, अगर हमारा seven, modulo four है, तो हमारा answer होगा three, तो जो भी remainder होगा हमारा, वो बचता है, अगर यहां पे eight होता, तो पूरा का पूरा divisible है, और remainder नहीं बचा, जीवा, तो यह एक और operation है, जो generally हम arithmetic operations है, या हम calculation में अपने use करने चाहते हैं, तो मैंने सूचा है कि यह आप लोगों को बता दिया है, क्योंकि इस module हो के आप बहुत ज़ादा आप लोगों को programming में use upload कर सकते हैं इसको, so this is clear to you now, so now move on to the next slide, इन कौन-कौन से mathematical functions या और क्या चीज़े हैं इसमें use कर सकते हैं, जैसे कि आप यहां पे लेकर है, मैं एक where है, मैं where भी ले लिया, यह सिर्फ dummy values ही हैं, आप इनको कुछ भी ले सकते हैं, और मैं कहूंगा आप लोगों से आप multiple values लेके देखिए, खुद से try करिए output देखिए ताकि आप लोग और जल्दी समझें, तो यह यह वो सारे चीज़े हैं, जैसे हम मैंने sin A, हम cos max sqrt square root को हमारे define करता है, तो अब यहां यह सारे methods हैं, जो की math class के अंदर define किये गया है, तो यहां पर अगर हम कोई mathematical अगर method यूज़ कर रहा है, sign cos तो हम directly इसको इस तरीके से नहीं use कर सकते हैं, हमें math class जो की by default लोड़ेड अल्रेडी लोड़ेड लाइब्रेरी है, जावा स्क्रिप्ट के हम उसको हम यूज़ कर सकते हैं, उसके आप देख सकते हैं, यहने sign cos method यूज़ करा, max c यूज़ करा, square root, square root आपको मालूब नहीं होगा, जैसे 4 का square root 2 हुआ, तो हमारा 2 का square root 1.4 हुआ, तो इस तरीके से यह values को mathematical operators हमारे return करते हैं, जो कि अल्रेडी जावा स्क्रिप्ट में या नोड़ेड में अवलेबल हैं, compare reason operators, comparison operator, basically compare करेंगे हमारी दो values को, इस case में जैसे हमारी a और b, a हमारा 5 है, और b हमारा 8 है, तो अब हम यहाँ पर a, यह sign, a is greater than b, तो यह हमें return करेगा, true, no, a is less than b, so false return करेगा, इस वाले console में, क्या output आएगा, b is greater than a, true, इस operator में क्या आएगा हमारा, a is greater than or equal to b, false, इसमे, b is greater than or equal to b, इसमें आएगा, true, यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर एक चीज़ और में आप लोगों को बताना चाहूंगा, तो बहुत है कि और और चीज़ में यहां बैब लोगों से डिस्कस करना जाओंगा कि लेटसेड इस केस में यह स्माल केस होगा इस केस में भी वैल्यू फॉल्स आए बट यहां पे इसके और इसमें आप अरव डिफेरेंश देखे यहां पर डवल एक्वल्स टू है और यहां ट्रिपट इक्वल्स टू है तो यहां पर सबसे ज़्यादा नोटिस करने वाली बात है कि यहां पर हमारी सिर्फ वैल्यू यानि कि लेट से अगर हम, for example, मैं एक टाइम के लिए इसको B कर दी है, मैंने, तो यहां पर आप यह देख सकते हैं, कि A की value 5 है, B की value 5 है, तो इस case में तो value और यह बी को मैंने इस तरीके से लिख दिया एक फाइव इस केस में तो यह true return करेगा इस case में false return करेगा क्योंकि यहां पर value के साथ उसका type भी compare होता है तो जैसे कि अब आप यह इसकते है कि pure numeric value है तो यह string type है जिसकी value जिसके अंदर हमने file define कर रखा है बट यह string type है cold type इसका string type है तो यह इस condition में fail हो जाएगी यानि की false return करेगी तो मैं यहां पर आप लोग java script में अकसर जो है हम type भी check कराते हैं तो it's a best and general practice जब यह value compare करिए हमेशा उसकी type को भी compare कर लीजे ताकि आपको पतार चले कि same data type आ रहा है so I hope this thing is comparison operators is clear to you now यहां पर इसको फिर से redo undo कर देता हूं इसकी previous state पर ले आता हूं तो अब मुझे लगता है कि यहां पर आप लोगों को यह चीज एकदम clear हो गही होंगी कि किस तरीके से हम values को यहां पर compare कर सकते हैं so मुझे लगता है next slide पर चलना चाहिए यह नहीं कि logical operators logical operators basically क्या होते है logical operators अगर आप लोगोंने gates पढ़े हो and gate or gate not gate तो basically computers में switching theory में अगर आप लोगोंने advanced technical courses लिये हो तो आप लोगों को मुझे लगता है यह gates क्या होते हैं यह पता होंगे तो अब आप इनको इसी तरीके के समझ सकते हैं कि यह true और false में ही return करते हैं जातो ही इनकी value true होगी या false होगी जैसे कि इस case में मैं आता हूं तो यहां पर a is greater than b तो यह condition false है हमारी तो यह false return करेगा हमारा है आपर a is greater than or equal to b इस case में भी condition false है बड़ क्योंकि इसके साथ not लग गया तो यह false को true करते हैं इस case में हमें जो answer return होगा वो true return होगा यहां पर a equals to b तो यहां पर condition क्या a b के बराबर है तो definitely नहीं है और condition तो वो next condition को check करेगा कि क्या a से बड़ा है तो यहां पर answer आ जाएगा हमारे पास false plus false equals to false इस तरीके से हमें output logical operations को हम perform कर सकते हैं mode.js यह javascript के अंदर जिसे हम use कर सकते हैं so next now move on to the next slide that is iterations iterations basically आप लोगों को पता होंगे क्या होते हैं किसी चीज़ में अगर हम repeatedly iterate करना चाहेंगा हमारे पास एक data है for example in general जैसे कि हम दो चीज़े use करते हैं iterations के लिए एक for use करते हैं while use करते हैं यह बहुत ही common है iterations करने के लिए हम do while भी कर सकते हैं और हम for each javascript नो हम use कर सकते हैं iterations के लिए बट यहां पर हम सिर्फ limited पढ़ते हैं क्योंकि यह basics है तो यहां पर भी हम सिर्फ for and while के लिए बात करेंगे for में हमारी generally तीन चीज़े होती है पहला एक initialization होता है कि हम value को किससे initialize करते हैं क्या होगा कि हम एक add करना है separate करना है वह हम तीसरी condition में और इसके अंदर हम actions को perform करेंगे तो अब मुझे लगता है कि आपको iterations भी समच में आगे होंगे यह general programming concepts है so I hope this is clear to you just सिर्फ एक touch देने के लिए मैंने आपको यहां पर discuss कर लिए अब जैसा कि मैंने आपको अभी बताए है एक for loop होता है एक while loop होता है हमारा तो यहां पर एक while को मैंने एक example के तोर पर लिखाया कि यह numbers यह program आपको one to ten तक के numbers बलकि zero से nine तक के numbers print कर देगा क्यों zero से nine करेगा क्योंकि हमारा zero से initialize हो रही है और greater than 10 जब तक के उसका number less than होगा तब तक चलेगा अगर हमारा equals to लगता है हां के तो यह 10 zero से 10 print करता है लेकिन क्योंकि यहां equals to का sign नहीं है तो zero to nine ही number प्रेंट करेगा इस तिंग इस क्लियर टी यह ना और लूप एंड वाइड लूप अब हम arrays को देखते हैं जो हमने सबसे पहले देखा था data type नमवरा एक array data type था arrays basically जैसे कि वहाँ पर भी मैंने आपको बदाता है कि multiple types के लोके उसका हम allocations कर सकते हैं यह एक blank array हमने यहां पर define कर दी इसे हमने object type में हमने define कर दी और यहां पर हमने array ही define कर दी जो एक ही तरीके की values को contain ही है इस case में 3,5,12,8,7 है इस तरीके से हम arrays का declaration करते हैं अब हम next slide में देखेंगे insulting of the data कि हम किस तरीके से insult करा सकते हैं data को पिछली side में हमने पना है array को किस तरीके से represent करते हैं या किस तरीके से हम initialize करते हैं यहां पर हमने यह देखेंगे अब माल लीजिए अगर हमें इसी में ही एक blank array है उसमें हमें कुछ values को fill कराना है तो यह हम कैसे कराएंगे सो अफर creating an array object we can insert data use square bracket with index if you want to assign the value you can also use the push function to insert data generally हम आरे पास array में values को push कराने के दो method होते हैं या तो हम square bracket में index हम pass करा दें और उसकी value को हम define करा दें या फिर हम पुछ करा दें किसी एक array में value को for example यहां पर मैं एक बहुत ही basic सा एक चोड़ा एक्जामपल लेना चाहूंगा कि अगर हमारे पास array है वाल दीजाए let's say where array equals to to यह एक black array अब मुझे में मुझे इसमें एक value को insert कराना है तो मैं इसको स्परी के से कर देता हूं array आर्क अगर पास लत्तो दीजाए यह लत्तो पास गर्दोड़ा यह लत्तों आर्क पास तो अगर के अगर यह हम पास वहदार है तो यहां बैब आप यह देख सकते हैं कि मैंने एक दो एक पर्ट कुलर एरे में मैंने दो वैल्यूस को डाल दिया तो जब आप इसको प्रेंट करा होगे तो आपके वास और पुट कुछ इस तरीके का आएगा 45,60 से आएगा इस तरीके का आपको एरे रेटरन हो जाएगी अगर आप स्कुएर मैटविट से डेटा को इंसल्ट कराते हैं अगर आप अब हम यहां पे नेक्स एक्जामपल में हम देखेंगे पुश का केस क्या थे हैं हम पुश को कैसे इस का सब्सक्राइब इस केस में माली इस तरीके से अब मुझा इसमें इसके बाद मुझा टाल्टी पाउद्टिवक्तिविए कि वैल्यू एक और इसी आयरे में इंसर्ट करानी तो या तो हम इसको एक तरीका है जो जैसे हमने पिछला दरीका देखा कि हम इसको करा दें और जब हम इसको कंसोल कराएंगे तो हमारे पास रिटन रिट आएगा 67 और 30 है या फिर हम पुश करें उसका सकते हैं इस तरीके से हम डेटा को इंसर्ट कराते हैं किसी वे एक एरे में आपको एरे डिकलेरेशन इस तीन तरीके से मेरे को डेकलेर कर सकते हैं इस तरीके से हम डेटा को इंसर्ट कर सकते हैं किसी भी एक एरे में अब हम देखते हैं किया कर हम डेटा को अगर हमें अपडेट करना हो किसी भी एक एरे में तो हम अपडेट कैसे कर सकते हैं जैसे कि तो अपडेट एन इटम आफ एरे यू कन जूज स्क्वाइर विड डेटा इंडेक्स एंडस असाइन न्यू वैल्यू जैसे कि और एक्जामपल हमने आपको लिखाया कि हमारे पास मान लीजे किसी एक एक्जामपल में हमारे पास एक वैल्यू थी हमारे पास एक वैल्यू थी हमारे पास एक वैल्यू थी हमारे पास मान लीजे तो आप यहां पर यह देख सकते हैं कि हमने पर एक्जांपल एक सब्जेक्ट के मार्क्स के मान लीजिए तीन सब्जेक्ट है फिसिक्स को इस्ट्री मैट्स उसमें मैंने तेज थर्टी को वाटिफाई आउट और फिफ्टी मैंने वैली इसके स्टोर करना है अब मुझे तेज को थर्टी सिक्स करना है तो मैं किस तरीके से कर सकता है तो मैं यहां पर सिंपल सा अगर इस तरीके से करा है अब मैं अगर कंसोल डॉट लॉट अगर करा हूंगा मुझे जो एरे रेता होगा अगर कुछ इस तरीके का हो जाएगा अगर किस तरीके का अब डेट कर सकते हैं वैल्यू की अपडेशन भी अब आप लोगो क्लियर हो गई एक किस तरीके से हम वैल्यू को अपडेट करता हैं इस इंट्रोड़क्श इपोर्स में हमने सिर्फ बहुत ही बेसिक से उसको डिफाइन करते हैं एरे को एरे को हम किस तरीके से एक्सेस करते हैं और किस तरीके से हम अपडेट कर सकते हैं उसको लास्ट है कि अब हम माली जे मैं रिमोव करना किसी डीटा को अगर हमें एक पल्ट्कुलर लोकेशन से हटाना है एक पल्ट्कुलर इंडेक्स है जैसे हमारा जीरोथ इंडेक्स होता है एक चीज और है कि एरेज हमेशा जो है जावा स्क्रिप्ट की एरेज हमेशा वो जीरो इंडेक्स से चालू होती है यानि कि टू आइटम्स पढ़ें तो जीरो वन होगा ना कि वन टू तो अगर यहां पर हमें एक पल्ट्कुलर इंडेक्स से हटाना है तो हम स्प्लाइस को यूज करेंगे अगर हमें सिर्फ एंड से हटाना है तो हम पॉप मेथट का यूज करेंगे और वो लास्ट को जो भी लास्ट इंसल्टेड हमारी वैल्ली होगी उसको पॉप कर देगी यानि कि रिमूब कर देगी आप लोगों यह आप लोगों को क्लियर हो गया होगा क्योंकि हम बहुत जादा काम जनरली स्कृत बोगों कि नोट जयास या जावा इस्क्रप्ट में एरस से करते हैं या ऑब्जेक्ट इसर करते हैं यह और एक जैसन का डेटा होता है जिससे हम next को define कर सकते हैं किस तरीके से मैं के naming करते हैं किस तरीके का हमारा क्या convention है मैंने बताए जावा script में generally हम variables का name camel cases में रखते हैं तो यह सारी चीज़े आप लोगों को आनी चाहिए तो नोग फ्रेंड्स बोव अन्ट तो नेक्स टॉपिक जैस जैसन जैसन इस लाइट वेट जावा इंटर्चेंज फॉर्मेट नोट जैस सपोर्ट जैसन अब्जेक्ट पर डेटा कॉम्निकेशन यह बहुत ही अगर आपको पता हो कि जैसन एक तरीके का डेटे इंटर्चेंज फॉर्मेट है जे में दो तरीके के और भी होते हैंगर जो सबसे आदे स्टैंडल्ड है यूसेज वाले होते हैं एक हैक एक XML मेट होता है और एक दूसरा जैसन फॉर्मेट होता है जैसन परमेट अब बहुत ज्यदा पॉप्लर होते हैं क्याकि XML में हमें बहुत multiple level के हमें जो है एक तो बहुत node हमारी create हो जाती थी तो वो काफी redundant data होता था हमें फिर उसके अंदर भी हमें कुछ attributes वगरे define करने पड़ते हैं हमें पूरी की पूरी एक XML एक tree बन जाता था उसको pass करना पड़ता था बट जावा जब से JSON आया है most of the companies and most of the products are using this particular format for data interchange for data communication so node.js भी JSON objects को support करती है data communication के लिए so अब हम टेकेंगे next chapter में कि हम JSON objects create कैसे कर सकते हैं कि how we can create a JSON object a JSON object in node.js uses curly braces syntax to declare the JSON data type for instance we have a JSON object called customer this object has the attribute name, email, age and register d तो जैसे कि हमने अगर आपको याद हो तो मैंने जो variables वाला आपको बताया था वहाँ एक सबसे last वाला एक मैंने आपको बताया था कि हम किस तरीके से data को declare कर सकते हैं यह यहाँ अगर आप देखें तो मैंने यह JSON object मैंने बनाया है मैंने उस समय बहुत जादे डीटेल लिए इसकी नहीं दी थी क्योंकि इसको ऐसा separate chapter मैंने इंट्रोड्यूस किया हम एरेस से familiar हो चुके हैं अब लास्क जो हमारा target है वो है JSON object तो यहाँ पर प्लीज बहुत ध्यान से इस chapter को समझें क्योंकि यह बहुत ही important चीज है JSON objects हम किस तरीके से JSON objects को हम handle करते हैं अपने node.js में या फिर यह बहुत जागा यह तर्मिनलोजी जेसन अब्जेक्ट की यूज होती है तो यहां पर प्लीज बहुत ध्यान से इसको देखें कि जेसन अब्जेक्ट किस तरीके से होते हैं अब मुझे लगता है यह आप लोगों को बहुत क्लियर हो गया होगा और इंस्टेंस भी है वाज जेसन अब्जेक्ट कॉल कस्टमर यहां पर मैंने क्या एक कस्टमर टाइप का जेसन अब्जेक्ट क्रिएट किया जिसके कुछ सेट्स ऑफ एक्ट्रिवेट हैं जिसे नेम इमेल एज और रिजिस्टर टे कुछ यह तीन तुम जो है वह प्रीवेस एक्जामपल से मैंने लिए एक रिजिस्टर डेट है कस्टमर की क्योंकि डेट बात कर रहा हूं तो अब यहां पर हम देखे हैं किस तरीके से जेसन अब्जेक्ट को क्रिएट कर सकते हैं कि कि मैंने आप वहां पर पहले एक्जामपल में बता दिये तो मुझे लग रहा है अब आप इस चीज़ से काफी फैमिलियर हो गांगे कि बहुत ही सिंपल तरीके से हम इसको जूस कर सकते हैं बस हमें कर ली ब्रेसिस नेम नेम माइकल जैड टेस्ट जैड और वाटवर इवां माइकल डाट कॉम इस थर्टी फाइव रजिस्टर डेट न्यू डेट यह आप लोगों को पता ही होगा यह करेंट का टाइम स्टैंप हमें करेंट की डेट बेसिकली हमें रिटर्न कर देती है कि क्या डेट है समय तो आइफोप यह जावा स्क्रिप्त का इस इंटेक्स डेट इसके इस तरीके का होगा डेट डेट अबजेक्ट रिटर्न कर देगा था ले आईस्टी काफी सारी इंफॉर्मेशन हमें देता है यह एक सिंपल जावा स्क्रिप्त का है बड़ यह शुड नो इस थिंग्स वन बिकास्यूर डेलिंग जावा स्क्रिप्त तो साइड बाई साइड आपको जावा स्क्रिप्त बियानी चाहिए इस इधर यह बहुत ही सिंपल तरीके का था यहां पर मैंने थोड़ा और उसको बता है कि सिर्फ एक जेसन अपने अंदर एक और जेसन डेटा को भी निसल्ट कर सकती है यह नहीं है कि एक जेसन जेसन है इसके वादिया नीजिए है अगर हम मान लीजाए है और cities होता हमारा पास यह अपने आप में भी एक और जेसन हो सकती है तो multiple तरीके से हम इसको multiple जेसन हम एक दूसरे गांदर डाल सकते यह address पार को फिर झाल Sorry एक होबी इस नाम की भी होती जो एक हैरे टाइप का डेटा को भी स्टोर करती है कि इस तरीका से यह जैसे न डीटा को डिस्प्लेड सकते हैं आ बोगी किस तरीके से हम यह संपल कर सकते हम दिस्पले कर लाना दिस्प्लेंग डेकर अफटों के जैसे अपन लोक dot log to see your object console dot log हम simple सा क्योंकि हमने customer में हमने define किया था अब अगर हमें अपने terminal में देखना होगी customer क्या value hold करता है display कराना हो तो हम console dot log customer करा देंगे और ये as it is ही पूरा हमें जो के data यहां तके print करके देगा so i hope displaying the data is also clear to you now another thing is accessing the data as we know console dot log can display all json attributes if you want to get a step specific attribute of a json object then you can call the attribute name directly for instance we can use the customer object and display name age and register tape तो आप यहां पर सिर्फ आगर आप देखने वाली बात ही है so in accessing data as you know console dot log can display all json attributes if you want to get a specific attribute of a json object then you can call the attribute name directly for instance we can use the customer object and display name email age and register date तो अब आप यह देख सकते हैं कि हमने so generally अगर हमें access किसी json object लोग करना है तो most of the cases हम उस variable का नाम dot property का name जिसे हमें access करना है जैसे कि अगर हमें यह एक्सांपल देखें हमारा customer का name और dot name हमने उसको access कर लिया email है तो हमारा email है dot से हमने access कर लिए एज है तो हमने dot से access कर लिया register date है तो personal dot register date अगर हमें एक further इसके अंदर हमारी json के अंदर एक और json होती है हमें parse करना होता है तो वह हम उसमें xyz for example माल लिजिए age के बाद xyz नाम से एक और थी उसके और उसके अंदर के एक और हमें एक और object था जो कि टॉप नाम से था इस तरीके से dot dot करके हम उसको access कर सकते है तो काफी easy हो जाता है हमें json में data को store करना है एक्सेस करना है यह देख सकते है एक सैमेल होता है तो भार बार नोट्स में हमें traverse करना पड़ता है यहां पर हमें simple dot से ही हम access कर लिए अगर हम editing करना ही हो माल लिजे किसी data की जैसे इस में है मैंने माई जैसन नाम से गरीबर लिए एक जैसन अबजेक्ट लिए है जिसके एड़ी पी है ने जैक्सन है इमेल है टेस्ट अब मैंने इसको console कर आए तो यह as it is इसलिए हम में जैसन अबजेक्ट हिटन करती है अब मुझे माल लिए इसमें country नाम से एक और प्रॉपर्टी जूड़नी है तो मैंने माई जैसन में जाकि country जैसा कि हमने array में हम जॉइन कर देते हैं एक स्कुरार ग्रैकेट और index हम डिवाइन कर देते हैं यहाँ इंडेक्स हमारा country है इसका जर्मनी तो यहाँ पी इस तरी देखे के दिखेगी के country country और जर्मनी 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 तो इस तरीके से जैसन को एडिट कर सकते हैं माली जैस मुझे इसको एडिट करना हूँ अब आप यह देख सकते हैं मैंने customer.email हम इसको या तो email dot से represent कर सकते हैं या पर square brackets में अगर हम square brackets से करेंगे क्योंकि जिस data type का जैसे यहाँ पर email हमारा एक string type से था तो हम नहीं यहाँ पर हमें define करना पड़ेगा so in general हम इसको dot से ही represent कर देते हैं क्योंकि तमामे square brackets नहीं लगाने पड़ते हैं हमें extra quote नहीं define करने पड़ते हैं यहाँ में आप देगा कि इस तरी की साहन जैसन दरीकर सकते हैं जैसन एरय राव możli। ऑफ एक्से में संफॉप्यों सब्सक्राइब को एक टार्डड फार्यूप्या दियू सब्सक्राइब नियू को मैं आप यह यहद में बनाएग घ्रड फॉद फॉद द्र टैक्स ने पार्डड बनाएग जेसे लिगार्ड पैक पैस्टम क्ली का बनाएगां है इन इड डिफाइन कर दी यूजर ट्रांजेक्शन की डेट मैंने डाल दी है मान लिजे एक पर इंड़ है फिर एक डीटेल्स में लिए डीटेल्स हमारे एक एरे हैं जिसके इंदर खुद यह सिंपल आरे ना होगे एक एरे ओफ अब मान लिजे मुझे इसमें से वैल्ली को फेच प्राइफ्प जाने च्छाइप डब्राइबड बडर विशनर गूजर अफर्स चफर्द प्रॉड्स ट्रॉजर फोट्रांजत्यों डॉजर ये अ अधर उस त रितं़ प्रॉजकर अबडर लाइख प्रॉज گहा यह होगे होगे प्रॉज्ट डोज्चि ग्वर्ट टॉज यह मुझे पूरी की पूरी एक एरय और अब्जेक्ट से रिटन कर देगी जिसके ओपर अगर हम फिर फुर्दर कोई चीज को एरी लगाने चाहें तो हम लगना सकते हैं यह सबसे बहुत ही इंपॉर्टेंट थी दो चीज़े इसकी बहुत इंपॉर्टेंट थी आप लोगों अगर मैं फर्दर इसको अब्जेक्ट करना चाहता माल लीजिए इसने मुझे एक एरय रिटन करा मुझे यह नेम लेना है तो इस एक्जामपल में बहुत इजली अब अगर आप देख सकते हैं कि डॉट डॉट ट्रांजेक्शन डीटेल्स को मैं कुछ इस तरीके से भी ले इसके जी रोत इंडेक्स के डॉट नेम यह उटकुट कर देगा मुझे